Hello guys, welcome to wifistudy, changing the view of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy पे। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को मालूम है, डेली सुबह आठ बजे मंडे टू सैटरडे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जहां पे हम लोग इंडिया के लीडिंग न्यूज़पेपर है जो कि कवर करते हैं, जिसके अंदर हम लोग the Hindu, Indian Express, Financial Express, Jansatta, ये सारे के सारे न्यूज़पेपर है जो कि कवर करते हैं। इसके अलावा पीआईबी, पीआरएस, ये सब भी हम लोग कवर करते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आप इसे रेगुलर देखते होंगे, शेयर करते होंगे अपने फैमिली के साथ में, फ्रेंड के साथ में, ताकि सभी लोगों के पास में एक अच्छी नॉलेज है जो कि हो सके। तो चलिए शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि आज जो डेट है दोस्तों अपनी वो क्या है, आज ट्वेंटी सेवन्थ है। तो आज हम लोग संडे और मंडे दोनों दिन का न्यूज़पेपर है जो कि कवर करेंगे। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी सेवन दिसंबर दोनों दिन के न्यूज़पेपर है जो कि हम लोग कवर करेंगे। सबसे पहले तो दोस्तों ये सारे एग्जाम है जिसकी आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो इस सेशन को आपको रेगुलर देखना चाहिए। यहाँ पे सबसे पहले हम लोग प्रीवियस डे के क्वेश्चन कवर करते हैं, उसके बाद में कोट ऑफ द डे, उसके बाद में सारे के सारे न्यूज़पेपर, उसके बाद में आज के दिन इतिहास में क्या हुआ, उसके बाद में फन फैक्ट, उसके बाद में डेली के पांच वोकैबुलरी और क्विज है जो कि कवर करते हैं। ठीक है, डे इन हिस्ट्री और वोकैब ये दोनों आज नहीं है, बाकी सारी चीजें आपके पास अवेलेबल है। कल के क्वेश्चन की जो कि मैंने सैटरडे को आपको क्वेश्चन दिए थे वो एक बार देख लेते हैं। मैंने आपसे पूछा था जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में, है ना, कितने जगह पे जो है अभी मास नेस्टिंग साइट है जो कि पता करी गई है। तो यह क्या कितनी साइट थी, तीन साइट थी ना, तो आपका यहाँ पे सी सही आंसर होगा। इसके अलावा मैंने आपसे पूछा था कि कौन सा ऑपरेशन है जो कि करवाया गया उन्नीस सौ अस्सी में, किस चीज को बचाने के लिए, टर्टल्स को बचाने के लिए। तो ये ऑपरेशन ओलिविया था, सी आपका सही आंसर था। अटल बिहारी वाजपेयी जी ने प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की शुरुआत करी थी, कब करी थी भाई, दो हज़ार के अंदर करी थी। लास्ट को, फोर्थ क्वेश्चन था हमारा कि गुड गवर्नेंस डे कितनी तारीख को मनाया जाता है, तो हमारे अटल बिहारी वाजपेयी जी के बर्थडे पे मनाया जाता है, तो ये हो जाएगा आपका पच्चीस दिसंबर, तो सी आपका सही आंसर। और द लाइफ डिवाइन किताब के बारे में पूछा था जो कि मैंने आपको बताया था श्री अरबिंदो जी के द्वारा इस किताब को लिखा गया है। ओके, इसके अलावा अगर आपको इंडिया में किसी भी एग्जाम की तैयारी करनी हो, इंडिया के टॉप एजुकेटर से पढ़ना हो, तो आप बी एच यू टेन या भुवनेश टेन यूज कर सकते हैं। आपको टेन परसेंट ऑफ और लेटेस्ट ऑफर है जो कि यहाँ पे मिल जाएंगे। आप इसको UPSC, पीसीएस, Defence, Banking किसी भी एग्जाम में यूज कर सकते हैं। आपको ऐप डाउनलोड करनी है, मोबाइल नंबर डालना है, यहाँ पे अपना गोल सेलेक्ट करना है चालीस प्लस एग्जाम में से, प्लस पे जाइएगा, गेट सब्सक्रिप्शन पे ग्यारह, बारह या चौबीस मंथ, और यहाँ पे बी एच यू टेन है जो कि आप लगा सकते हैं। स्पेशल क्लास की बात करें तो आज ग्यारह बजे स्पेशल क्लास है आपकी, और ssc के अंदर जीएस का फाउंडेशन बैच चल रहा है। साइंस की शुरुआत है जो कि अभी नेक्स्ट मंथ से स्टार्ट हो जाएगा, तो अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो कर लीजिएगा। और एक बच्चे की एजुकेशन, अगर आप जॉब कर रहे हैं, अगर आपका कोई फ्रेंड जॉब कर रहा है, तो देखिए आपको जो जॉब मिली है वो एजुकेशन की वजह से मिली होगी, तो किसी और को भी एजुकेशन देने में मदद करें जो खुद एजुकेशन नहीं ले पा रहे हैं। ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो कि आपको smile for all society dot O R G की वेबसाइट पे मिलेंगे। गेट अपने सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करने के बाद में, तो वहां से एक बच्चे की एजुकेशन आप एक पिज्जा की कॉस्ट में स्पॉन्सर कर सकते हैं। ओके, आज का कोट ऑफ द डे है दोस्तों, your patience is your power. तो बहुत छोटी सी बात है लेकिन बहुत ही, बहुत ही रियलिस्टिक और बहुत ही रियल बात है कि आपका जो पेशेंस है ना वही आपका पावर है जो कि बनता है। आप लोग बहुत कोशिश करते हैं, आप लोग बहुत हाथ पैर मारते हैं, बहुत सारे काम को फिगर आउट करने की कोशिश करते हैं, अपने फाइनेंशियल प्रॉब्लम को, अपने सोशल प्रॉब्लम को, अपने करियर को लेकर, लेकिन चीज़ें फिगर आउट नहीं हो पाती है। कई लोग क्विट कर देते हैं, कई लोग कॉम्प्रोमाइज़ कर देते हैं, कई लोग होते हैं जो कि पेशेंस रखते हैं, ये सोचते हैं कि कोई बात नहीं, मेरा भी वक्त आएगा, मेरा भी दिन आएगा, एक दिन ज़रूर चीज़ें जो है वो बेहतर होगी, और उसी चीज़ के साथ में मेहनत करते चलते हैं और एक दिन चीज़ें फिगर आउट भी हो जाती है। तो दोस्तों पेशेंस जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है जो कि आपके लाइफ के अंदर प्ले करता है। किसी की एग्जाम छः महीने में क्लियर होता है, किसी का छः साल में होता है, होता दोनों का है, लेकिन बस फ़र्क इतना ही है कि सेकंड वन ने अपना पेशेंस जो है वो बरकरार रखा है या नहीं रखा है। कई बार आपका पेशेंस लूज कर जाएगा, आप इरिटेट हो जाएंगे, आप फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे, उस टाइम पे अपने आप को दो चार दिन का ब्रेक दे दिया करो। अक्सर लोग फिजिकल स्ट्रेंथ की बात करते हैं, लोग मेंटल स्ट्रेंथ की बात नहीं करते, लेकिन आपको उतना ही ज़रूरी है मेंटल स्ट्रेंथ भी। तो ब्रेक, जैसे कि अगर आपके बॉडी में इंजरी हो जाती है तो आप ब्रेक देते हो ना, एक्सरसाइज ना करते हो, उसी तरीके से कभी मेंटल में भी मेंटल इश्यूज हो, डिप्रेशन हो, टेंशन हो, तो दिन चार दिन का ब्रेक दे दो, आपके करियर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा उसका। वापस से स्टार्ट करो, धीरे धीरे वापस से पेस बनाओ, चीज़ें अपने आप सही होगी। ठीक है गाइस, चलो आगे बात करते हैं, देखते हैं आज के द हिंदू पे। यह है संडे का द हिंदू, है ना, संडे का न्यूज़पेपर कवर करेंगे सबसे पहले। यहाँ पे दोस्तों मोदी जी ने जो है देश को संबोधन किया, 15 मिनट 20 मिनट का ये सेशन था, जिसके अंदर जो है यहाँ पे कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन के बारे में बात करी गई है, इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। एक और नई पॉलिटिकल पार्टी बनी है, इसके बारे में बात करेंगे। लुधियाना ब्लास्ट जो है वो पैनिक क्रिएट करने के लिए बनाया गया था, ठीक है, इन दोनों के बारे में तो बात करेंगे। यहाँ पे दोस्तों पॉलिटिकल स्टेटमेंट है कांग्रेस जो छत्तीसगढ़ के सीएम है भूपेश बघेल जी के द्वारा। यहाँ पे जो इतनी आपको बर्फ दिख रही है ना, ये गुलमर्ग के अंदर है। यहाँ पे दोस्तों हरियाणा के अंदर एक क्रिसमस का इवेंट हो रहा था, उसको डिस्टर्ब कर दिया गया कई लोगों के द्वारा, ठीक है। यहाँ पे थर्टी लोगों के एक म्यांमार में आग लगने की वजह से मृत्यु हो गई। तो ये आपका पूरा का पूरा इवेंट है। यहाँ पे जो हम लोग इंपॉर्टेंट इश्यू है उसके बारे में बात करेंगे। पेपर में नहीं आएगा लेकिन आपके नॉलेज के लिए जरूरी है। आपको पता होना चाहिए कि मोदी जी ने सैटरडे को अनाउंसमेंट किया और बोला कि भैया पंद्रह से अट्ठारह साल तक के जो बच्चे हैं, है ना, जो आपके मान सकते हो आपकी नाइन्थ क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के जो बच्चे हैं, उनको तीन तारीख से वैक्सीनेशन है जो कि दिया जाएगा, क्योंकि जब तक बच्चों को वैक्सीनेशन नहीं लगेगा बच्चों के स्कूल चालू नहीं हो पाएगा। ओके, तो ये बहुत ही जरूरी स्टेप था। साथ में दोस्तों सीनियर्स को भी जो ओल्ड एज है, साठ साल से ऊपर के लोग हैं, उनको वैक्सीन लगे हुए काफी टाइम हो चुका है, छह महीने गुजर चुके हैं, तो जो वैक्सीन का जो इम्पैक्ट था वो खत्म हो चुका है, काफी कम हो चुका है। तो अब उनको भी दोस्तों बूस्टर जोन है, डोज है जो कि दस जनवरी से दिया जाएगा, क्योंकि उनके लिए बहुत जरूरी है। ठीक है, तो ये दो बड़े अनाउंसमेंट है जो कि यहाँ पे करे गए हैं, मतलब तो इनको तो लगेगा थर्ड डोज और इन बच्चों को लगेगा, सीनियर्स को तो लगेगा थर्ड डोज, और ये जो बच्चे हैं इनको लगेगा इनका फर्स्ट डोज। ठीक है, तो ये जानकारी है जो कि यहाँ पे दी गई है। अगर केसेस की बात करें तो दोस्तों ओमिक्रॉन के केसेस तो खैर बढ़ ही रहे हैं। फ्रांस के अंदर एक लाख केस है जो कि देखने को मिले हैं। यूएस के अंदर भी दोस्तों जो पिछली बार जो हुआ था ना, जो यूएस में पिछले साल जो कोविड के केसेस थे उससे ज्यादा केसेस हैं जो कि इस मंथ में देखने को मिले हैं। तो वापस से जो है वो केसेस बढ़ रहे हैं, लेकिन होपफुली हमारे देश में कंट्रोल हो, क्योंकि वैक्सीनेशन काफ़ी ठीक है, काफ़ी लोगों को लग चुकी है और उम्मीद करते हैं इस बार हॉस्पिटल भी रैंप अप जो है फैसिलिटी उन्होंने कर ली होगी सभी गवर्नमेंट ने, सेकेंड वेव जैसा हालात नहीं होंगे। और यहाँ पे दोस्तों कोवैक्सीन को भी बोला बोल दिया गया कि जो 12 साल के ऊपर के बच्चे हैं ना, उनके लिए कोवैक्सीन का अप्रूवल है जो कि आ चुका है। डीसीजीआई ने दोस्तों अप्रूवल है जो कि दे दिया है। सेकंड वैक्सीन है जो कि 18 साल से कम उम्र के जो बच्चे हैं उनको अप्रूवल है जो कि मिल गया है। समझ गए, वही दो डोज है जो कि लगाए जाएंगे। इससे पहले जायकोव जो है ना, जायकोव डी, इसको भी अप्रूवल है जो कि मिल गया था। ये पहली वैक्सीन थी और है ना, जायकोव जो है वो किसकी थी, जायडस कैंडेला करके एक कंपनी है उसकी ये वैक्सीन थी। समझ गए, ये इमरजेंसी अप्रूवल है। और ये जो है ना, ये थ्री डोज है, ये इसके अंदर आपको तीन डोज है जो कि लगाने पड़ेंगे। डीएनए कोविड नाइनटीन वैक्सीन है और अहमदाबाद बेस्ड जायडस कैंडेला ग्रुप है उसके द्वारा बनाया गया था, जो कि 12 साल तक के बच्चों के, 12 साल से ऊपर के बच्चों के लिए। सेकंड जो है अभी वैक्सीन वो अपनी है कोवैक्सीन। समझ गया मेरी बात, ये बात आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। तो ये दो वैक्सीन का अप्रूवल है जो कि छोटे बच्चों को आ चुका है और 90% कवरेज जो है वो एक डोज का हो चुका है। 61% कवरेज जो है वो इंडिया में दोनों डोजेस का 90% तो हो चुका है सिंगल डोज का, 61% हो चुका है सेकंड डोज का। ठीक है, ये कवरेज है। और लेकिन अभी प्रॉब्लम क्या है कि जो ओमिक्रॉन हो रहा है ना, वो उन लोगों को भी हो रहा है जिनके दोनों डोज लगे हुए हैं। ये एक चिंता की बात है। ठीक है गाइज, आगे बात करते हैं जो कि यहाँ पे पंजाब इलेक्शन आने वाले हैं, आपको मालूम है। और देखो आपको मालूम है ना कि अभी जब फार्मर प्रोटेस्ट हुआ था तो उसके अंदर एक बहुत बड़ी किसानों की, पूरे देश की किसानों की जो सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है जिसको बोलते हैं एसकेएम, ठीक है, संयुक्त संयुक्त किसान मोर्चा। अब इसके अंदर देश की बहुत सारी किसान ऑर्गेनाइजेशन है जिन्होंने क्या किया था, प्रोटेस्ट किया था। इसी ऑर्गेनाइजेशन, ये जो सबसे बड़ा ग्रुप है, इसी के अंदर क्या था कि 32 ऐसी यूनियन थी जो कि पंजाब बेस्ड थी, जो कि पंजाब की ऑर्गेनाइजेशन थी किसानों की। इन 32 में से क्या हो गया है कि 22 ऑर्गेनाइजेशन जो यूनियन है उन्होंने अपनी पॉलिटिकल पार्टी है जो कि बना ली है और वो पंजाब के अंदर इलेक्शन लड़ने वाले हैं। समझ गए मेरी बात, ये बात यहां पे बोली गई है। ओके गाइस, हालांकि एसकेएम ने अपने आप को सेपरेट कर लिया है, उन्होंने बोल दिया है कि भैया राकेश टिकैत जो कि जिसके हेड है, उन्होंने बोल दिया कि हम कोई इलेक्शन नहीं लड़ने वाले, ये जो फैसला है वो पूरी तरीके से अलग है। ठीक है, तो इनका जो नाम है वो बीकेयू ऑर्गेनाइजेशन है ये, ये बीकेयू है, भारतीय किसान यूनियन है। ओके, तो ये उनके हेड है बलबीर सिंह जी, तो उन्होंने चंडीगढ़ के अंदर बताया। तो ये टोटल 22 ऑर्गेनाइजेशन है, 32 पंजाब की थी, उसमें से 22 थी जिन्होंने पॉलिटिकल पार्टी बना ली है और पूरे के पूरे 117 असेंबली सीट के ऊपर इलेक्शन है जो कि लड़ने वाले हैं। देखते हैं आने वाले दिनों के अंदर क्या होता है, लेकिन जो भी है ये आपको मैंने बता दिया है। आगे बात करते हैं पेज नंबर 8 के अंदर। पेज नंबर 8 की बात करें जो हमारे पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, वो बात है यहाँ पे दोस्तों आ, बिल्कुल तेलंगाना के बारे में बात करेंगे, ठीक है ना। यहाँ पे आप देख सकते हो राजस्थान ने भी ओमिक्रॉन को कर्ब करने के लिए बोला है, वैक्सीनेशन कंपलसरी कर दी है, कई जगह पे गाइडलाइंस है, यूरोपियन कंट्रीज में काफी सारे केसेस देखने को मिले हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे दोस्तों तो तेलंगाना जो है ना वो फर्स्ट नंबर के ऊपर है। अगर मैं इंप्लीमेंटेशन की बात करूं कौन सी योजना के बारे में, यहाँ पे Shyam Prasad Mukherjee R urban mission, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं एसपीएमआरएम। ये योजना क्या है, Shyam Prasad Mukherjee R urban mission क्या है? देखो आपको समझना पड़ेगा सबसे पहले ये आर अर्बन क्या होता है। श्याम प्रसाद मुखर्जी तो आपको मालूम ही है, तो आर अर्बन क्या होता है? आर अर्बन एक ऐसा एरिया होता है जो कि ना तो शहर हो पूरी तरीके से, ना पूरी तरीके से गांव होता है, दोनों के बीच में लोग जो है ना वो कई जगह पे ग्रुप बना के रहते हैं जिनको क्लस्टर्स कहते हैं। क्या बोलते हैं? क्लस्टर्स। तो ये जो गांव और शहर के बीच में जो लोग होते हैं ना, इनके डेवलपमेंट को, इनको आगे बढ़ाने के लिए, इनका इकोनॉमिक डेवलपमेंट ताकि ये शहर में आ सके और अच्छी तरीके से लिविंग हो सके, इनके डेवलपमेंट के लिए ये आर अर्बन वर्ड है जो कि यूज किया गया था। समझिए मेरी बात। और यहाँ पे छोटी छोटी इकोनॉमिक यूनिट बनाने की बात करी गई थी ताकि यहाँ पे डेवलपमेंट हो सके और अपना रोजगार बढ़ सके। जैसे अब इसके इंप्लीमेंटेशन को लेकर तेलंगाना राज्य जो है वो नंबर वन पर है। यहाँ पे दो डिस्ट्रिक्ट है, एक तो संगारेड्डी और एक कामारेड्डी। ये दो डिस्ट्रिक्ट जो है वो टॉप पोजीशन के ऊपर है। 300 ऐसे क्लस्टर जो कि पता करे गए थे पूरे कंट्री में। समझ गए? क्लस्टर का मतलब क्या है? ये वही वाला एरिया है जो कि पूरी तरीके से ना गांव है ना पूरी तरीके से शहर है। सेकंड नंबर के ऊपर तमिलनाडु है, थर्ड के ऊपर है गुजरात, है ना। तो टोटल 17 क्लस्टर जो तेलंगाना में ऐसे पता करे गए थे, उसमें से 12 तो थे नॉन ट्राइबल और 5 थे ट्राइबल। इसमें दो कैटेगरी होती है, tribal area, non tribal area. तो 12 नॉन ट्राइबल थे, 5 ट्राइबल थे। तो दोनों की परफॉर्मेंस इनकी काफी अच्छी रही है और 1800 करोड़ रुपए के आसपास बजट है जो कि यहाँ पे दिया गया था। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल तेलंगाना में क्या हुआ, एक बल्क मिल्क यहाँ पे चिलिंग यूनिट है जो कि लगाई गई थी 3500 फार्मर के लिए। तो उन्होंने बोला है कि 50,000 से 2.5 लाख रुपए का रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं। वैसे प्लास्टिक वेस्ट ट्रीटमेंट लगाया था, वहां से भी रेवेन्यू जनरेट हो रहा है। ओके, कुछ कुल मिला के इस तरीके से जो है इसका फॉर्मेशन है जो कि किया गया था। तो बहुत अच्छी आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस होने की वजह से तेलंगाना को यहाँ पे नंबर वन का अवार्ड है जो कि मिला है। ओके गाइस, ये देखिए कुछ इस तरीके की यूनिट है जो कि लगाई गई है। तो ये इस योजना को मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा 2016 में लॉन्च किया गया था।
समझ गए मेरी बात? कब लॉन्च किया गया था? 2016 में, ताकि इंटीग्रेट कर सके project based infrastructure in the rural areas. क्या कर सके? इंफ्रास्ट्रक्चर बना सके ऐसे एरिया में जो कि रूरल एरिया के थोड़ा पास में हो, इकोनॉमिक एक्टिविटीज को, स्किल डेवलपमेंट को वहां पे बढ़ा सके। इस योजना का जो पहले नाम हुआ करता था 2003 के ऊपर टाइम पे जो लॉन्च हुई थी उसका नाम था पूरा। इसी का ही नाम चेंज करके, ठीक है, Shyam Prasad Mukherjee are urban mission है जो कि रखा गया 2016 के अंदर, ठीक है। उससे पहले provision of urban amenities to rural areas, ये नाम है जो कि इसका हुआ करता था। दो कैटेगरी थी, ट्राइबल और नॉन ट्राइबल। और क्लस्टर मैंने आपको बताई दिया है, आर अर्बन क्लस्टर वो वाले एरियाज होते हैं जो कि जहां पे इंक्रीजिंग साइन आपको अर्बनाइजेशन का देखने को मिलता है। ऐसी पॉपुलेशन जहां पे 30 से 40 लाख के आसपास के लोग रहते हो, 15 20 गांव हैं जो कि रहते हो, ऐसे एरिया को इसमें इंक्लूड है जो कि किया गया था। आपको मालूम होगा दोस्तों कि सेंसस में बताया गया था कि हमारे देश में आज भी 83 करोड़ लोग जो है ना वो रूरल एरिया में रहते हैं। आज भी हमारा 68% जो भारत है दोस्तों वो ग्रामीण भारत है, समझ गए? तो जब तक हमारा ग्रामीण भारत आगे नहीं बढ़ेगा तब तक हमारा देश नहीं बढ़ेगा, है ना। बहुत सारे लोगों को लगता है कि जो ये बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स है बस ये पूरा देश ही ऐसा है, ऐसा नहीं है। आज भी 68% हमारा ग्रामीण भारत है, 83 करोड़ लोग हैं जो कि आज भी गांव के अंदर रहते हैं। और हर परसेंट, हर साल 12% की ग्रोथ भी जो है वो देखने को मिली है इसके अंदर। तो गांव के अंदर भी शहरों जैसी सुविधाएं मिले, वहां पे भी डेवलपमेंट हो, ये करना बहुत जरूरी है, ठीक है गाइस। चलिए ओके, इसीलिए उस एरिया को आर अर्बन नाम है जो कि दिया गया। आगे बात करते हैं पेज नंबर 12 दोस्तों। यहाँ पे बात करेंगे एक तो आपके वेब टेल, इसको लेकर, टेलीस्कोप को लेकर बहुत ही जबरदस्त इनिशिएटिव। इसके अलावा अगर बात करें तो कुछ और तो खैर खास इंपॉर्टेंट यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं वर्ल्ड का most powerful space telescope Saturday को लॉन्च किया गया ऑर्बिट के अंदर। 1.5 मिलियन किलोमीटर है जो कि ये जाएगा, 15 लाख किलोमीटर है जो कि ये जाने वाला है अर्थ से। और कई सारे टेक्निकल प्रॉब्लम के बाद, कई सारे डिले होने के बाद में फाइनली जो है इसको लॉन्च है जो कि कर दिया गया है, ठीक है। जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप इसका नाम है। पिछले 30 सालों से दोस्तों अर्थ को जो हेल्प दे रहा था वो पहले हबल स्पेस टेलीस्कोप दे रहा था, उससे काफी ज्यादा बड़ा है जो कि इस बार बनाया गया है। और काफी ब्रिलियंट टेक्नोलॉजी, मतलब ऐसा माना जा रहा है कि 21वीं सदी का है ना, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का सबसे बड़ा कारनामा इसी को ही माना गया है, समझ गए। एरिन 5 रॉकेट जो है, है ना, French Guiana, Kourou space station है फ्रेंच गुयाना के अंदर, वहां से इसकी लॉन्चिंग है जो कि करी गई है, ठीक है। Ariane 5 French Guiana, Ariane 5 जो है वो यूरोपियन यूनियन का जो है वो लॉन्च व्हीकल है, ठीक है गाइज। चलो ठीक है, तो ये बात हो चुकी है। और किसके नाम के ऊपर है? नासा के डायरेक्टर थे वेब, उनके नाम के ऊपर है जो कि इसका नाम रखा गया है, है ना। और बहुत सारी डिस्कवरीज है जो कि ये करने वाला है। चलिए इसके अंदर जो मिरर लगा हुआ है ना, मैंने आपको वीडियो भी दिखाया था कुछ टाइम पहले, साढ़े छह मीटर का तो इसके अंदर एक मिरर है जो कि लगाया हुआ है, समझ रहे हो, काफी बड़ा मिरर है मतलब। ठीक है, चलो ये देख सकते हो, ये 6.5 मीटर का तो इसके अंदर मिरर लगा हुआ है और बर्लेनियम कोटेड है ये, जिसके ऊपर 48 ग्राम गोल्ड जो है उसके साथ में इसको कोट किया गया है। इसके अलावा अगर आप देखोगे दोस्तों तो एक ये जॉइंट वेंचर है किसके बीच में, नासा, पहला कंट्री नासा हो गया, दूसरा यूरोपियन यूनियन, तीसरा कनाडा। ये तीनों नाम ध्यान रखिएगा, पेपर में पूछेंगे, समझ गए। ये डिस्कवरी जो हबल स्पेस टेलीस्कोप ने करी है उससे आगे है जो कि पता करेगा हमारे, ज्यादा इंप्रूव करेगा चीजों को। पहले इसका नाम जो है वो नेक्स्ट जनरेशन स्पेस टेलीस्कोप था, 2002 के अंदर इसको रीनेम किया गया और नासा के जो एडमिनिस्ट्रेटर थे जेम्स वेब, जिन्होंने इसके ऊपर काम किया, उसके ऊपर इसको रखा गया। अब तक का सबसे बड़ा दोस्तों इंफ्रारेड टेलीस्कोप है जो कि ये माना गया है। ठीक है गाइस, ये सक्सेसर है हबल स्पेस टेलीस्कोप का, जिसने दोस्तों बहुत सारी जानकारी है जो कि दी है। 1990 के अंदर हमने लो अर्थ ऑर्बिट के अंदर ओके हबल स्पेस टेलीस्कोप को भेजा था। इस टेलीस्कोप ने दोस्तों ये देखियो 14 लाख ऑब्जर्वेशन करके दिया हमको 30 सालों के अंदर। इसने हमें कई सारे इंटरस्टेलर ऑब्जेक्ट के बारे में बताया, कॉमेट के बारे में बताया, जुपिटर के बारे में बताया, डिस्कवरी किए कई सारे मून, प्लूटो के आसपास क्या है वो बताया, बहुत सारी गैलेक्सीज के बारे में बताया, सुपर मैसिव ब्लैक होल के बारे में बताया, समझ गए। हमारे जो यूनिवर्स के इतिहास है उसको समझने में हमारी हेल्प करी। तो ये सारी मदद तो पहले हो चुकी है। ओके, कुछ इस तरीके का नया जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप है जो कि बनाया गया है। ये जो साइंस इंस्ट्रूमेंट मॉड्यूल है इसके अंदर कैमरा है, साइंस इंस्ट्रूमेंट है, सैटेलाइट को स्टेबलाइज करने के लिए फ्लिप लगाया गया है, सोलर पावर एरे है, अर्थ पॉइंटिंग एंटीनाज है, बहुत चीजें हैं जो कि इसके अंदर इनबिल्ट करी गई है। ठीक है गाइज, और हबल स्पेस टेलीस्कोप जो है वो 570 किलोमीटर के आसपास है जो कि एल्टीट्यूड के ऊपर था। ओके, वेब जो है ये will not actually orbit the earth. ये एक बहुत अच्छी इंटरेस्टिंग बात है कि जो वेब है ना टेलीस्कोप, ये हमारे अर्थ के ऑर्बिट के ऊपर चक्कर नहीं लगाएगा, ये एक जगह पे रुकेगा ये, है ना, और फिर ऑब्जर्वेशन है जो कि करेगा। ये सेट हो जाएगा अर्थ सन के L two Lagrange point के ऊपर जो कि 5 मिलियन किलोमीटर दूर है हमारे इस जगह से। एल टू पॉइंट जो हुआ वहीं से ही दोस्तों वो क्या करेगा, सनलाइट को ब्लॉक करेगा, अर्थ मून और के बीच में उसको ठंडा रखने में हेल्प करेगा वो, और इंफ्रारेड टेलीस्कोप से आने वाले टाइम पे हमारे गोल को अचीव करने में मदद करेगा। ये दोस्तों सर्च करेगा गैलेक्सीज को जो कि बिग बैंग के बाद में बनी है, कैसे गैलेक्सीज इन्वॉल्व हो रही है, बढ़ रही है, उनके बारे में पता करेगा। क्या हमारी जैसी और भी कोई गैलेक्सीज है, ओके, कैसे फॉर्मेशन हुआ स्टार्स का, उसके अलावा फिजिकल केमिकल प्रॉपर्टीज क्या है प्लानिटरी सिस्टम की, हमारे सोलर सिस्टम, हमारा जो यूनिवर्स है उससे पहले क्या था, ऐसी बहुत सारी जानकारी है जो कि ये ग्रैब करने वाला है। ओके गाइज, आगे बढ़ते हैं, चलते हैं इंडियन एक्सप्रेस की तरफ। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे दोस्तों कुछ अवार्ड दिए गए हैं, दो तीन अवार्ड के बारे में ध्यान रखना है। Ramnath Goenka excellence in journalism award है ना, इंडियन एक्सप्रेस के ही आ, ये अवार्ड है और बहुत ही फेमस अवार्ड है, जर्नलिज्म के इंडिया के बेस्ट अवार्ड है जो कि माने जाते हैं। अब इसके अंदर देखो द स्क्रॉल का नाम सुना होगा आपने, बहुत ही जबरदस्त जर्नलिज्म का पेज है, और एक परी, इन दोनों को environment and science and tech category में अवार्ड है जो कि मिला है। क्लाइमेट चेंज जो है दोस्तों वो अवार्ड मिला है यहाँ पे किसको, परी नाम की एक टीम है, people archive of rural India, उनको एनवायरमेंट का मिला है। और science and technology reporting category के अंदर ये द स्क्रॉल करके टीम है, उनको मिला है ब्रॉडकास्ट मीडिया के अंदर। तो ये दो नाम है जो कि आपको ध्यान रखने हैं, इसके अलावा तो कुछ और करने की जरूरत नहीं, बहुत सारी कैटेगरीज में मिला है, लेकिन ये दो बात आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है, ठीक है। जनसत्ता की बात करें तो ये आपका फ्रंट पेज, कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं, एक न्यूज है, भारतीय मूल के नारद्रन जोडी कोलपाकन को दक्षिण अफ्रीका के सर्वोच्च न्यायालय पीठ के संवैधानिक अदालत में नियुक्त किया गया है। तो वहां के जो सुप्रीम कोर्ट है वहां के अंदर ये जज है जो कि बने हैं और ये भारतीय मूल के हैं। क्या नाम है यहाँ पे आप नार्द्रन नाम से याद है जो कि रख सकते हो। ओके, इसके अलावा दोस्तों गुड गवर्नेंस इंडेक्स की भी रिपोर्ट आ गई 2021 की। गुड गवर्नेंस इंडेक्स आपको मालूम है ना, 25 दिसंबर को आता है, 20 से 25 दिसंबर को वीक हाँ वीक हम लोग पूरा मनाते हैं गुड गवर्नेंस का, और कौन सा राज्य में कितना अच्छा गवर्नेंस है उसको लेकर रैंकिंग भी जारी होती है। तो अमित शाह जी ने दोस्तों क्या किया, सुशासन दिवस के मौके पर गुड गवर्नेंस इंडेक्स 2021 है जो कि जारी किया, जिसमें दोस्तों नंबर वन जो राज्य बताया गया है वो गुजरात, सेकंड नंबर पे बताए गए हैं दोस्तों महाराष्ट्र, और तीसरे नंबर पे जो बताया गया है वो गोवा। ये तो हो गए आपके कौन सी कैटेगरी के अंदर, ये आपके हो गए स्टेट वाली कैटेगरी के अंदर। उसी प्रकार से यूटी कैटेगरी की अगर मैं बात करूं तो यूटी के अंदर दोस्तों दिल्ली है जो कि नंबर वन पे बताई गई है। ओके, ये बातें आपको ध्यान रखनी है, इससे ज्यादा इसके अंदर कुछ और इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके अलावा भारतीय मूल के समाज सेवी और आपदा राहत संगठन गिफ्ट ऑफ द गिवर्स के संस्थापक इम्तियाज सुलेमान को एक अखबार द्वारा संचालित प्रति South African of the year के अवार्ड से नवाजा गया है। तो South African of the year, okay, ये अवार्ड भी किसको मिला है, भारतीय मूल के एक समाज सेवी हैं, गिफ्ट ऑफ द गिवर्स नाम की एक संस्था है उनकी, सुलेमान जी, उनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ठीक है गाइस, ये बात आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। इसके अलावा आज के द हिंदू के बारे में बात करें तो दोस्तों आपको मालूम है हरिद्वार के अंदर एक बहुत ही खतरनाक हेट स्पीच है जो कि डिलीवर करी गई ओपन सेरेमनी के अंदर। तो वहां पे कुछ एक दो लोगों को पकड़ा गया था, तो उसमें दो लोगों के खिलाफ और है जो कि यहाँ पे उनको बुक किया गया है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे अंबाला के अंदर एक बहुत ही पुराना चर्च है, ओके, ब्रिटिश टाइम का एक चर्च था, इसका नाम है होली रेडीमीर चर्च।
ठीक है, इसके अंदर यहाँ पे जीसस क्राइस्ट की जो स्टैचू था उसको तोड़ दिया गया। वेंडलाइज का मतलब होता है तोड़ना। ये अंबाला के अंदर है जो कि देखने को मिला है। ओके, सीसीटीवी फुटेज भी मिले जिसमें दो आदमी ब्रिटिश एरा चर्च में घुस रहे हैं और उसको तोड़ रहे हैं। ठीक है, इसके अलावा कई सारे यूथ ने बोला कि भैया क्रिसमस क्यों मनाते हो, है ना। <laughs> बजरंग दल के लोगों ने हिंदूज को रोका कि क्यों तुम क्रिसमस मना रहे हो आसाम के अंदर, सिलचर के अंदर। ठीक है, बड़ी अजीब बात है मतलब यार। यहाँ पे सीजीआई का स्टेटमेंट आया कि भैया सारे जज जो है वो जज के द्वारा नहीं बनाए जा रहे हैं और एग्जीक्यूटिव जो ऑर्डर्स है वो डिसरिस्पेक्ट करते हैं कोर्ट के ऑर्डर्स का। इसके अलावा यहाँ पे दोस्तों एग्रीकल्चर मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर का स्टेटमेंट है कि हम लोग वापस से फार्म बिल नहीं लेके आएंगे। ये वापस से स्टेटमेंट क्यों आया? क्योंकि अभी कुछ दिन पहले उन्होंने जोश जोश के अंदर बोल दिया था कि हम लोग वापस से ले आएंगे, उसके बाद में उनका भारी क्रिटिसिज्म हुआ और फिर वापस से वो पलट गए, उन्होंने बोला नहीं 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 हम फार्म नहीं लेके आ रहे। यहाँ पे दोस्तों ये आपको दिखाया जा रहा है नीलगिरी डिस्ट्रिक्ट के अंदर तमिलनाडु में ऊटी के अंदर न्यू ईयर का सेलिब्रेशन। यहाँ पे दोस्तों टोडा कम्युनिटी के लोग हैं जो कि रिचुअल में पार्टिसिपेट करते हैं, वो यहाँ पे दिखाया गया है। इसके अलावा यहाँ पे नागालैंड को लेकर है और यहाँ पे दोस्तों एक साउथ अफ्रीका के लेजेंडरी एक और पर्सन जैसे कि जिन्होंने रेसिज्म के खिलाफ काफी काम किया, उनकी मृत्यु हो गई है, उसके बारे में बताया गया है, जो कि कौन है दोस्तों, डेस्मोंड टूटू है। इस पूरे पेज के ऊपर जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है ना पेपर, ये वाली न्यूज है जो कि इंपॉर्टेंट है, जिसके बारे में डिस्कशन किया जा सकता है। ठीक है, government to impose night curfew in Delhi. Delhi के अंदर भी दोस्तों 290 नहीं 300 नए कोविड केसेस आने के बाद में नाइट कर्फ्यू है जो कि लगा दिया गया 11 से लेकर सुबह के 5 बजे के बीच के अंदर। चलो ठीक है, तो South African anti apartheid icon और नोबेल पीस प्राइज विनर दोस्तों यहाँ पे एक आर्च बिशप है डेस्मोंड टूटू, उनकी मृत्यु हो गई 90 साल की उम्र के अंदर। ठीक है, बहुत ही जबरदस्त एक पर्सन है जो कि नेल्सन मंडेला के बाद में साउथ अफ्रीका के बहुत बड़े लेजेंडरी पर्सन माने जाते थे, जिन्होंने ह्यूमन डिग्निटी के ऊपर, इक्वालिटी के ऊपर काफी काम किया है। ओके, रेसिज्म के खिलाफ काफी काम किया। तो यहाँ पे मोदी जी ने भी उनको यहाँ पे कंडोलेंस है जो कि यहाँ पे जारी करी है। ठीक है, इसके अलावा आप देख सकते हैं 1960 के अंदर इनका 1931 में ये जन्म हुआ साउथ अफ्रीका में, 90 साल की उम्र में इनकी डेथ हुई। और ऑर्डिनेशन 1960 में ये बिशप भी थे, ये चर्च के साउथ अफ्रीका के काफी बड़े चर्च के जो है बिशप भी थे। ओके, चलो ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही जबरदस्त पर्सन है जो कि माने गए। अपार्थाइड क्या हुआ करता था, ये जो है ना एंटी अपार्थाइड भी वर्ड करते थे। अपार्थाइड हुआ क्या था, ये पहले साउथ अफ्रीका में आ, एक ऑफिशियल ऑर्डर हुआ करता था, ठीक है, जिसके तहत क्या था कि रेस के अकॉर्डिंगली ही आपके सड़कें बनेगी, रेस डिफ्रेंसिएशन बहुत ज्यादा था, स्कूल अलग है रेस है ना, ब्राउन और ब्लैक लोगों के लिए स्कूल अलग है, रोड अलग है, चलने के रास्ते, ट्रेनें अलग हैं, सब चीज़ें अलग थी। तो ये एक ऑफिशियल ऑर्डर था अपार्थाइड, तो उसके खिलाफ जो काम करता है वो एंटी अपार्थाइड माने जाते हैं। तो यहाँ पे ये वही पर्सन थे दोस्तों। ठीक है गाइस, नोबेल पीस प्राइज से भी इनको सम्मानित है जो कि किया जा चुका है। चलो आगे बात करते हैं पेज नंबर 8। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है ठीक है, यहाँ पे बिल्कुल मोजाम्बिक वाले न्यूज के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इंडिया ने क्या किया, दो फास्ट इंटरसेप्टर क्राफ्ट और कुछ सेल्फ Defence इक्विपमेंट जो है वो किसको, मोजाम्बिक जो कंट्री है उसको दोस्तों यहाँ पे दिए हैं ताकि उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग हो सके। सेंट्रल अफ्रीकन नेशन को वहां पे काफी सारे टेरर की जो है वो प्रॉब्लम देखने को मिल रही है नॉर्दर्न साइड पे, इसीलिए हमने उनको हथियार भी दिए हैं, हमने उनको सामान भी दिया है, हमने उनको फूड का सामान भी दिया है। मापुटो, इसकी कैपिटल का नाम है मापुटो, तो वहां पे हमने अवेलेबल करवाया है। ये हमारा पीछे आपको दिख रहा है ना आईएनएस इंडियन नेवल कोस्ट, ये केसरी, तो केसरी से जो है हमने क्या किया है, मदद है जो कि यहाँ पे इनको अवेलेबल करवाई है। कौन से मिशन के तहत करी है हमने ये मदद? मिशन सागर। सागर के बारे में आपको मालूम है, हम चाहते हैं इंडियन ओशन के अंदर सभी देशों को हम लोग मदद करें, वो आगे बढ़े, तरक्की करें, इसीलिए हम मिशन सागर के तहत उनको मदद देते हैं। ये देखिए यहाँ पे आईएस के जो थ्रेट है वो काफी ज्यादा है। ओके, हम लोग काफी टाइम से इनको सपोर्ट कर रहे हैं। आईएनएस जो केसरी है उसने दो fast interceptor craft, self defence equipment, ये सब है जो कि उनके आर्म्ड फोर्सेस को अवेलेबल करवाए हैं। काफी टेररिज्म यहाँ पे नॉर्थ वाले एरिया के अंदर है जो कि देखने को मिल रहा है। ठीक है गाइज, चलो सिमिलर मिशन इस प्रकार के हम लोग पहले भी कर चुके हैं। हमने ह्यूमैनिटेरियन और मेडिकल असिस्टेंस जो है मालदीव, सेशेल्स, मॉरिशस, मडागास्कर, कोमोरोज, इन सारे कंट्रीज को पहले भी हम लोग अवेलेबल करवा चुके हैं। 3000 टन जो है फूड हमने, 300 टन लिक्विड मेडिकल ऑक्सीजन, 900 ऑक्सीजन कंसंट्रेटर है ना, कंटेनर्स, ये सब है जो कि हम लोग ऑलरेडी अवेलेबल करवा चुके हैं। अगर इंडियन ओशन के नीचे जाओगे तो पहले तो आप जंप लगाओगे तो पहुंचोगे श्रीलंका, फिर ऐसे जंप लगाओगे तो पहुंचोगे मालदीव, फिर पहुंचोगे सेशेल्स, फिर पहुंचोगे मॉरिशस, समझ गए पास में, फिर आएगा आपका मडागास्कर। ये रहा आपका मॉरिशस और ये रहा मडागास्कर। मडागास्कर एक्चुअली के अंदर अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के अंदर है जो कि आता है, मॉरिशस भी अफ्रीकन ही कॉन्टिनेंट के अंदर है जो कि माना जाता है। समझ गए? चलो ये देख सकते हो सागर का फुल फॉर्म है security and growth for all in the region. ये सागर इनिशिएटिव 2015 के अंदर हमने लॉन्च किया था। हम चाहते थे कि marine security, marine operations, cooperations, ये सारे जो चीजें वो स्मूथली चले हमारे इंडियन ओशन के अंदर। इकोनॉमिक और सिक्योरिटी कॉपरेशन को लेकर किया गया, ब्लू इकोनॉमी को प्रमोट करने को लेकर इसको किया गया, ठीक है, ताकि इंडियन ओशन में चाइनीज इंट्रूजन कम रहे। इसी को लेकर हमने एक इंडियन ओशन कमीशन भी बना रखा है। ये भी एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि 1982 में पांच देशों के द्वारा बनाई गई थी। समझ गए मेरी बात? ये भी क्या करती है, इंडियन ओशन के अंदर कोई भी मुद्दों के ऊपर चर्चा करती है। आगे बात करें इंडियन ओशन, इंडियन एक्सप्रेस के बारे में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो तूतू है इनको यहाँ पे आ, ट्रिब्यूट है जो कि इंडिया की और साउथ अफ्रीका की क्रिकेट टीम के द्वारा दिया गया। आपको मालूम है ना, कि दोनों के बीच में अभी टेस्ट मैच स्टार्ट हो रहा है, पहला दिन काफी बढ़िया रहा इंडिया का। ओके, तो ये वाली बात है। यहाँ पे जो एक ये वाली न्यूज इंपॉर्टेंट है जहां पे बात करी गई है पैनल को लेकर। देखो नागालैंड के अंदर अभी आपको मालूम है ना काफी सारे इनोसेंट लोग थे, आ, उनको हमारे आर्मी के द्वारा गोली मार दी गई थी क्योंकि हमारे आर्मी को इंटेलिजेंस के द्वारा इनपुट मिले थे कि एक गाड़ी जो है वो नक्सलाइट के आ रही है, तो आर्मी को लगा कि नक्सलाइट है और उन्होंने जो है वो गोलीबारी करी, उसमें काफी सारे सिविलियंस मर गए थे। उसके बाद में अफ्सपा को लेकर नागालैंड में बहुत बड़ा मुद्दा बन गया, वहां पे काफी इसको रिपील करने को लेकर काफी मुद्दे हो गए, सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ में भी बहुत इश्यूज हो गए। तो अभी यहाँ पे फाइनली क्या हुआ है, मतलब तीन वीक बाद में जब छह सिविलियंस की मृत्यु हुई आर्मी के एम्ब्यूश के अंदर। एम्ब्यूश का मतलब होता है जब आप चोरी छुपे एक, किसी चीज के ऊपर अटैक करते हो ना, किसी को घेराबंदी करके करते हो, तो उसको हम लोग बोलते हैं एम्ब्यूश। तो इस अटैक के अंदर जो है छह लोगों की मृत्यु हो गई थी, काफी कंफ्लिक्ट हो गए नागालैंड के अंदर, हमारे जवान की भी मृत्यु हो गई थी इसी चीज को लेकर, तो अफ्सपा को हटाने को लेकर। तो यहाँ पे एक कमेटी है जो कि बनाई गई है, एक पैनल बनाया गया सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ताकि विड्रॉ करने को लेकर देख सके नागालैंड के अंदर। तेईस दिसंबर की मीटिंग के अंदर इसके बारे में बात की गई। यहाँ पे एक सेक्रेटरी लेवल के ऑफिसर है, उनको इसका हेड बनाया गया, उनका नाम है विवेक जोशी। ये नाम ध्यान रखिएगा, पेपर में आपसे पूछेंगे इस कमेटी के हेड कौन है, समझ गए। रजिस्ट्रार जनरल और census commissioner of India Vivek Joshi जो है वो इस फाइव पैनल के मेंबर को हेड करने वाले हैं। ओके गाइस, चलो ठीक है, आगे बात करें जनसत्ता के बारे में, तो यहाँ पे आप देख सकते हो यही है, अफ्सपा हटाने पे विचार करेगी समिति, पैंतालीस दिन में देगी रिपोर्ट, ये सारी जानकारी यहाँ पे दी गई है। नोबेल शांति पुरस्कार विजेता डेस्मंड टूटू का निधन हो गया। इसके अलावा रमन्ना जी ने बोला है कि न्यायाधीश द्वारा न्यायाधीशों की नियुक्ति एक मिथक है, यानी कि न्यायाधीश भी जो बन रहे हैं बहुत सारे, वो भी पॉलिटिशियन अफेयर उसके अंदर देखने को मिल रहा है। दिल्ली के अंदर तीन सौ नए मामले देखने को मिले। यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट इश्यू जो रिसेंटली चल रहा है वो स्पेशल कैटेगरी स्टेटस के बारे में चल रहा है। आपको मालूम है ना कि देखो हमारे संविधान में कोई स्पेशल कैटेगरी नाम का कोई स्टेट नहीं है, ना ही उसकी कोई स्टेटस की बात करी गई है। लेकिन कई बार क्या होता है कि स्पेशल कॉम्प्लिकेशन किसी राज्य में होते हैं, कोई प्रॉब्लम्स होती है तो सरकार उसको एक्स्ट्रा फाइनेंशियल मदद देती है, समझ गए। तो रिसेंटली क्या हुआ था कि लोकसभा में गवर्नमेंट ने इन्फॉर्म किया कि हमने स्पेशल कैटेगरी स्टेटस के तहत आंध्र प्रदेश को दोस्तों फाइनेंशियल हेल्प है जो कि अवेलेबल करवा दी है। कितने की, वो भी उन्नीस हजार करोड़ रुपए की, आंध्र प्रदेश रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट दो हज़ार चौदह के तहत। अब आप बोलोगे सर आंध्र प्रदेश तो बहुत ही बढ़िया स्टेट है, इतना सब कुछ बढ़िया है, उसको मदद देने की क्या जरूरत है? तो देखो ये जो मदद दी गई है वो इसलिए दी गई है क्योंकि आंध्र प्रदेश से तेलंगाना का सेपरेशन हुआ था। सेपरेशन होने के बाद में बहुत सारा रेवेन्यू लॉस हुआ आंध्रा का, और उसी टाइम पे गवर्नमेंट के रिकमेंडेशन था फाइनेंस कमीशन का कि इनको बारह हजार करोड़ का रेवेन्यू डेफिशिएट होगा पंद्रह से बीस, और छह हजार करोड़ का होगा बीस से इक्कीस।
तो ये जो कमी होगी पैसे की, इसको सरकार सेंट्रल गवर्नमेंट है जो कि कंपनसेट करेगी। तो पहले 15 से 20 के बीच में दिया गया और अभी वापस से दिया गया है, ठीक है गाइस। तो ये एडिशनल सेंट्रल हेल्प है जो कि किसी भी स्टेट को मिलती है अगर उसको स्पेशल कैटेगरी में इंक्लूड कर लिया जाता है। सेंट्रली जो भी स्पॉन्सर्ड स्कीम होती है उसके अंदर 90% जो भी पैसा होता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट और 10% स्टेट गवर्नमेंट है जो कि लगाती है। ओके, ये जो उसको स्पेशल कैटेगरी स्टेटस मिला था वो 15वें फाइनेंस कमीशन और जो बाइफर्केशन जो प्रॉमिस किया गया था उस टाइम पे सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, कांग्रेस गवर्नमेंट थी 2014 में, फिर बीजेपी गवर्नमेंट आई, उन्होंने भी इसको सपोर्ट किया और दोनों ने मिलकर जो है इस चीज को माना कि उनको पैसे की जरूरत है। हमारे संविधान में दोस्तों कोई भी प्रोविजन है जो कि इससे संबंधित नहीं है, ध्यान रखिएगा, समझ गए, ठीक है। ये रिकमेंडेशन हमारे फिफ्थ फाइनेंस कमीशन के द्वारा करी गई थी पहली बार 1969 के अंदर गैडगिल फॉर्मूला के हिसाब से ये पैसा है जो कि किसी भी राज्य को दिया जाता है। अगर कोई राज्य बहुत ही पहाड़ी एरिया है तो ऑब्वियस बात है जितना पहाड़ी एरिया होगा वहां पे डेवलपमेंट उतना ही मुश्किल है। इसके अलावा कोई बहुत ही लो पॉपुलेशन डेंसिटी वाला है, साइज शेयर ट्राइबल पॉपुलेशन का बहुत बड़ा है वहां पे, लोकेशन बॉर्डर के पास में है जहां पे डेवलपमेंट होने के चांसेस कम है, बैकवर्डनेस बहुत ज्यादा है, समझ गए, स्टेट के पास में कोई तरीके नहीं है फाइनेंस के। तो जब ये सारी प्रॉब्लम होती है तब जाके आपको स्पेशल कैटेगरी स्टेटस है जो कि मिलता है। हमारे यहाँ पे जो मिला हुआ है अभी हमारे नॉर्थ ईस्ट के जो स्टेट है उनको मिला हुआ है, plus J&K plus Himachal plus Uttarakhand, ये सब ये तीनों तो पहाड़ी हो गए और ये भी हमारे नॉर्थ ईस्ट तो है ही खैर पीछे है ना, तो इनको मदद हो गई। तो यही है जो कि हमारे ऑलरेडी प्रेजेंट क्राइटेरिया में है। आंध्र प्रदेश को तेलंगाना के वजह से है जो कि ये मिला हुआ है, ठीक है गाइस। चलो, और पहले तो नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल डिसाइड करती थी, लेकिन अभी तो क्या है वो कैबिनेट गवर्नमेंट ही डिसाइड करती है, है ना। 90% कोई भी अगर स्कीम होती है तो उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट ही पैसा लगाती है। ये सारी बातें मैं आपको बता चुका हूं। आगे बात करते हैं गोल्डन वीजा को लेकर। रिसेंटली दोस्तों गोल्डन वीजा तुषार कपूर को भी ऑफर किया गया है, ठीक है। तुषार कपूर को ऑफर करने के बाद में वापस से गोल्डन वीजा के ऊपर बातचीत स्टार्ट हो गई। कई सारे मूवी स्टार्स, कई मोहनलाल, शाहरुख खान, संजय दत्त, कई लोगों को दोस्तों 10 साल के रेसिडेंसी है जो कि अवेलेबल हो गई है गोल्डन वीजा के वजह से। 2019 में एक नया सिस्टम है जो कि ये लेके आए थे। आपको क्या होता है कि जब भी आप यूएई जाओगे, दुबई जाओगे तो आपको वीजा लेना पड़ता है। आप क्या करो, लॉन्ग टर्म 10 साल का एक साथ ही वहां पे वीजा ले लो जिसको गोल्डन वीजा दिया गया है। लॉन्ग टर्म आप अपना रह सकते हैं वहां पे, फॉरेनर वहां पे रह सकते हैं, काम कर सकते हैं, बच्चे पढ़ाई कर सकते हैं, कोई स्पॉन्सर की जरूरत नहीं है। 100% ओनरशिप कर सकते हो आप अपने बिजनेस की अगर आपके पास गोल्डन वीजा है तो। अदर अगर, अगर आपको वहां पे बिजनेस करना है तो आपको एक वहां का लोकल आदमी को पार्टनर बनाना पड़ता है हर बिजनेस के अंदर, समझ गए मेरी बात। तो अभी अगर आपके पास गोल्डन वीजा है तो आप 100% ओनरशिप कर सकते हो। गोल्डन वीजा का जो ऑफर है दोस्तों ये कुल मिला के 5 साल और 10 साल, के लॉन्ग टर्म रेसिडेंसी को लेकर है। कोई भी इन्वेस्टर, एंटरप्रेन्योर, इंडिविजुअल है ना, रिसर्चर, मेडिकल प्रोफेशनल, साइंटिफिक और नॉलेज फील्ड का रिमार्केबल स्टूडेंट है, ये सबको जो है गोल्डन वीजा मिलेगा। इन्वेस्टर्स ऐसा है 10 मिलियन दिरहम का इन्वेस्टमेंट करो, यानी कि कितने हो गए, कोई सब 7-8 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट करो, आ, और लोन नहीं होना चाहिए, पता लगा bank से लेकर आपने दे दिया, आपके खुद के अगर आपने 7-8 करोड़ रुपए लगा दिए तो आपको गोल्डन वीजा मिल जाएगा 10 साल का। 3-4 करोड़ लगा दिए वहां पे इन्वेस्ट कर दिए तो 5 साल का गोल्डन वीजा मिल जाएगा। ठीक है, लगा देना यार, आप लोग लगा देना, 10 साल का लगा देना, कोई दिक्कत नहीं है। एक बच्चा बोल रहा है कि नेहा कक्कड़, प्रैंक, उर्वशी रौतेला, इन सबको भी मिल चुका है गोल्डन वीजा। कोई बड़ी बात नहीं है यार, अगर मैं बता दो रहा हूँ, अगर आप कोई भी, कोई भी जितने भी अपने फिल्म स्टार्स हैं, क्रिकेटर्स हैं, 5-10 करोड़ रुपए किसी के लिए बड़ी बात नहीं है। 5 करोड़ रुपए लगाओगे वीजा मिल जाएगा गोल्डन। और वीजा क्या मतलब, ऑस्ट्रेलिया में अगर आप 4-5 करोड़ रुपए इन्वेस्ट कर दो आपको वहां के सिटीजनशिप मिल जाएगी, 5-10 करोड़ अमेरिका में कर दो वहां पे मिल जाएगी, समझ गए। तो ये कोई बड़ा इशू नहीं है। दुबई के अपने पास में फ्रिक्वेंटली लोग जाते आते रहते हैं, हमारे लोग पार्टी वार्टी करने हैं, शॉपिंग वॉपिंग करने हैं, तो इसीलिए ये लोग परमानेंटली लेके वहाँ पे जो है वीजा की टेंशन ही खत्म कर रहे हैं। वहाँ पे रहेंगे, यहाँ पे रहेंगे, कहीं पे भी रहेंगे। ठीक है गाइज, चलो ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कोई भी टैलेंटेड डॉक्टर है, रिसर्चर है, साइंटिस्ट है, इन्वेस्टर है, इन सबको जो है वो 10 साल का वीजा दे रहा है। वैसे हमारे देश से लोग जा रहे हैं, मतलब ये अलग वीजा देके जो हमारे थोड़े बहुत लोग हैं उनको और अट्रैक्ट कर रहा है और वहां पे लेके जा रहा है। मतलब हमें भी कुछ इस तरीके का एडवांटेज जो है वो देना चाहिए यार। कुछ आउटस्टैंडिंग जो स्टूडेंट है दोस्तों, जिनका मिनिमम 95% पब्लिक और प्राइवेट सेकेंडरी स्कूल में है, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट है, outside the country, distinction GP है उनका 3.75% है ग्रेजुएशन पे, ये सब अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे। ओके, ये रीजन क्या है दोस्तों, यूएस की इकोनॉमी काफी हिट गई थी कोविड नाइनटीन पेंडेमिक से, लो ऑयल की प्राइसेस से, तो उन्होंने क्या किया है अपनी इकोनॉमी को वापस से रिवाइव करने के लिए टैलेंटेड लोगों को और जो ग्रेट माइंड है उनको गल्फ कंट्री में लेके आ रहे हैं ताकि नेशन बिल्डिंग में मदद मिल सके। टैलेंटेड प्रोफेशनल को ये एंकरेज कर रहे हैं, समझ गए। चलो आगे बात करते हैं दोस्तों। ये हार्ले डेविडसन दिख रहा है यहाँ पे, हार्ले डेविडसन की बाइक है, सोच रहे हो आप, इसके अंदर जो पिजन केज है, हार्ले डेविडसन 1917 में कबूतर ले जाने के, लेके आने के काम में आया करते थे, समझ रहे हो। उसके बाद एक ब्रिटिश थे, उन्होंने बोला यार ये काम करो, उसका ये पीछे का हटा दो यार, मुझे आगे आगे का दे दो। फिर ये पिजन केज हटा दिया, फिर आगे आगे क्या रह गया, फिर धीरे धीरे इसके ऊपर डेवलपमेंट करते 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 हार्ले डेविडसन आज आपको मालूम ही है कहाँ पे पहुंच गया है। ओके गाइस, तो ये था आज का आपका सेशन। Unacademy पे किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए, लेटेस्ट ऑफर के लिए आप Unacademy पे बी एच यू टेन या भुवनेश टेन रेफरल कोड काम में ले सकते हो, आपको 10% ऑफ मिल जाएगा। UPSC, PCS, Defence, Banking, SSC किसी भी एग्जाम के लिए आपको ऐप डाउनलोड करनी है, मोबाइल नंबर डालना है, यहाँ पे गोल सेलेक्ट करना है अपना, प्लस में जाना है गेट सब्सक्रिप्शन पे 12 या 24 मंथ, और यहाँ पे बी एच यू टेन है जो कि आपको लगाना है।
ठीक है। और इसके अलावा आप ये देख सकते हो जीके फाउंडेशन बैच है जो कि यहाँ पे आप कवर कर सकते हो। कंप्लीट जीएस साइंस का बैच है जो कि स्टार्ट हो रहा है। और एक बच्चे की एजुकेशन जरूर स्पॉन्सर करेगा, अपने दोस्त को बताइएगा, एक बच्चा पढ़ सके एक हैप्पीनेस सब्सक्रिप्शन के through smile for society dot O R G के वेबसाइट पे जाके आप अपने शहर के वॉलंटियर भी बन सकते हैं, ठीक है गाइज, और थोड़ा बहुत काम सीख सकते हैं, बहुत थोड़ा बहुत ही बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। पहला क्वेश्चन है आज का, सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट दोस्तों कौन से राज्य का प्रोजेक्ट है? Silver line. Digital news media and over the top platform ये किसके द्वारा रेगुलेट है जो कि किए जाते हैं? बताइए कौन सा पेयर इसके अंदर से इंडिया का मिसाइल सिस्टम में बिल्कुल करेक्टली मैच है। सीएससी क्लासिफिकेशन किसके रिकमेंड, कौन से फाइनेंस कमीशन के रिकमेंडेशन से किया गया था? और लास्ट है हबल स्पेस टेलीस्कोप को लेकर कितने एल्टीट्यूड के ऊपर ये आपको देखने को मिलता है। तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन। मिलेंगे वापस से 11 बजे वाली स्पेशल क्लास के अंदर। Okay guys, thank you, good bye and have a nice day.